सामपाल जाट सची वधिकारी किती परेशानी होती होती है परेशानी होती है आप लेकर अब लिग में समझते हैं पहले भी आपने कदोना काल में किस तरह से दूखी करी थी कि पहले भी प्रेगनेंट तो साथ में तर आते में तक दूखी दिया आप तो और किस तरह आप डूटी कर णे तो गल्ए है यह तो इसमें हो तो यहां कारोना काल की डूटी लगी है तो डूटी में अभी आति माने से दूटी चल रही है यहां किस तरह का काम करने हैं यहां तो लोगों को सीखा रहे थे कि मास्क लगाए अपने परिवार को भी सुरख सित्र करें बच्चे को लेकर आप डूटी कर रहे हो ज़ां बच्चे को लेकर शर वमारे घर पे कोई रखने वाला है नहीं तो छोटा बच्चा अब तो घर पे रखन च्छे महीने का हैं, यहां पे भी इसको लेकर ही ढूटी करनी पड़ती है, जब कि कोई रखने वाला है निटो, किया नाम है? कि दिख्शीत तीन महीने से दूटिया कर रहें परेसान यह प्रेसान यह तो बहुत शारे आती हैं अब हमारे फरजें में भापते हैं यह किएँ करनी पुद्यी करने कुछ उनाथ लेकिन आप जंनता को समझाना पबलीक प्लीक कर गीना और हमारा फरज के का तो हमें बच्चों से भी ज्यादा भी तो एक फर्ज दूटी का निबाना पड़ता है और एक मां होने के नाते बच्चों का भी फर्ज निबाना पड़ता है पिछले कोरोना काल में किस जगे आपने डूटी की थी हम डूंगरपुर डिस्टिक में सिमल वाड़ा उस समय कि अपिल करते हैं कि वो घर में रहे और शुरक्षित है और अपने फरिवार को भी सुरक्षित रखे आपको चुटी की कुछ आप सकता है या नई है चुटी की तो आप सकता है पहले डूटी का फरज तो निबा रहे हैं और चुट्टी भी लगा रहे कि हैं तो बच्चे की देखबल के लिए अगर हो जाये तो अच्छी है पन जब तक नहीं हो तब तक तो हमें हमारा फरज डूटी का तो निबाना है कितने बच्चे हैं आपके और दो बच्चे एक हेट हैं एक anti स्थ मारण मेंथे में ये फिते और इंप लिख ले वही कोरोणा पॉजिटिव आए हुए हुए हैं किस तरह में कुल करा किस तरह आला हैं समय हाँ वो तो अब टीटमेंट लिया और ऑस्पिटल जाके और फिर जैसे तैसे ठीक हो के वापिस डूठी जॉइन किये तो डूठी पर वापिस आए चिक आपका नाम नंदू पुटे फुल फॉर्म क्या आपके मेवाड बिलकॉर